दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके लिए खिचिया पापड़ लेकर के आई हूँ, जो कि चावल के आटे से बनते हैं। ये खिचिया पापड़ जो चावल के आटे से बनते हैं, खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। अगर आपने नहीं खाए हैं, नहीं बनाए हैं, तो एक बार बना करके इसे ज़रूर खाइएगा। दोस्तों, मैं हूं Namrata bhadauria और आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे चैनल पर, Namrata bhadauria vlogs channel पर। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं, इस चैनल को फॉलो कर लेना, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो को शेयर करना दोस्तों में और लाइक कर देना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे ले लिया है कढ़ाई, आप कोई सा भी बर्तन ले सकते हैं। इसमें हम डाल देंगे तीन कटोरी पानी। जिस कटोरी से हमने चावल का आटा लिया था उसी कटोरी से हम इसमें पानी डाल देंगे। तो तीन कटोरी पानी डाल दिया है और पानी डालने के बाद में अब यहाँ पे हमें क्या करना है, इसमें डाल देनी है कुछ सामग्री। तो सबसे पहले हम डालेंगे इसमें आधा छोटा चम्मच मीठा सोडा। मीठा सोडा अगर आपके पास में नहीं है, मीठा सोडा का मतलब बेकिंग सोडा अगर नहीं है तो पापड़ खाड़ डाल सकते हैं। अगर पापड़ खाड़ है तो पापड़ खाड़ डालिए, नहीं तो फिर मीठा सोडा इसमें डाल दीजिए। इससे क्या होता है, पापड़ हमारा अच्छा फूलता है और बड़ा फूलता है। अब यहाँ पे डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने आधा छोटा चम्मच नमक डाला है, क्योंकि नमक कम ही रखना, नहीं तो फिर जब पापड़ सूखेंगे तो नमक ज़्यादा हो जाएगा। अब इसके बाद में हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच भर करके जीरा। ठीक है, जीरा से पापड़ में स्वाद अच्छा आता है। इसके बाद एक छोटा चम्मच डालेंगे हम चिली फ्लेक्स, यानी कि कुटी हुई लाल मिर्ची। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं है, घबराए बिल्कुल नहीं, इसकी जगह पर आप हरी मिर्च डाल सकते हैं कूट करके, और नहीं तो फिर लाल मिर्च कूट करके डाल सकते हो। अब इसके बाद डाल देना है इसमें धनिया, धनिया पत्ती चॉप की हुई यानी काटी हुई। अब पानी में आ जाने देंगे हम उबाल। इसके बाद हम ले लेंगे एक बेलन और बेलन की मदद से हम इसको लगातार चलाते जाएंगे। गैस का फ्लेम हम स्लो कर देंगे और थोड़ा-थोड़ा हम चावल का आटा डालेंगे, नहीं तो फिर इसमें लम्स बन जाएंगे। ठीक है, थोड़ा-थोड़ा आप चावल का आटा डालिएगा और इसको लगातार आप चलाते जाइएगा। आप देखना तुरंत जितना ये पानी आपको दिख रहा है तुरंत इसका पानी सूख जाएगा इसी में। तो ये देखिए इस तरीके से आप धीमी आंच में इसको पकाइएगा। तो जैसे जैसे ये पकता चला जाएगा तो ये जो चावल का आटा है पूरा पानी भी सोख लेगा और बिल्कुल डो की फॉर्म में ये आपका चावल का आटा आ जाएगा। तो चलिए इसको धीमी आंच में हमें क्या करना है, पाँच से सात मिनट के लिए इसको हमें पकाना है। और इसी तरीके से आप बेलन की मदद से इसको चलाइएगा तो, अ, इसे लम्स जो है वो नहीं बनेंगे, अगर होंगे तो वो भी आपके ख़त्म हो जाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं मैं धीमी आंच इसको पका रही हूँ और ये लगातार गाढ़ा होता चला जा रहा है। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस चैनल को फॉलो कर लेना, वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर कर देना और मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि आपको अगली रेसिपी कौन सी चाहिए। इसके बाद में।
अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर जरूर कर लेना। चलिए अब यहाँ पे आप देख सकते हैं पाँच से सात मिनट हो चुका है। अब यहाँ पे मैंने बेलन को एक साइड में रख दिया है। अब इसको थोड़ा हम कलछी से इस तरीके से चला देंगे। ये देखिए ये बिल्कुल यानी कि आटे के फॉर्म में आ जाएगा। तो यहाँ पे ये हमारा जो चावल का आटा है अच्छे से पक चुका है। पाँच से सात मिनट तक इसको मैंने धीमी आंच पर पका लिया है। अब इसको हम क्या करेंगे, गैस से मैंने इसको हटा दिया है और हटाने के बाद में इसको हम क्या करेंगे, बिल्कुल ठंडा नहीं होने देंगे। यानी ठंडा अगर हो जाएगा ना तो ये अच्छे से गूंदेगा नहीं। तो इसको हम क्या करेंगे, तुरंत उठा करके इसको हम डाल देंगे एक पॉलीथिन में। यानी थोड़ा अगर थोड़ा ठंडा करना है तो थोड़ा आप ठंडा कर लीजिए एक से दो मिनट के लिए, ताकि आप इसको अच्छे, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म आप छू नहीं पाएंगे, तो कलछी की मदद से इसको डालिएगा पॉलीथिन में, पॉलीथिन बैग में। और डालने के बाद में आपको क्या करना है, इस तरीके से इसको मसलना है, जैसे कि मैं अभी इस, इस वीडियो में बताऊंगी। चलिए थोड़ा मैं कलछी से पोंछ लेती हूँ। और दोस्तों आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और ये पापड़ आप एक बार बना लीजिए और साल भर के लिए स्टोर कर लीजिए, ठीक है, बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। तो ये देखिए इस तरीके से आपको इस चावल के आटे को मसलना है पॉलीथीन में डाल करके। पॉलीथीन में जब आप इसको डाल लेंगे तो आराम से आप इसको छू सकेंगे और मसल भी सकेंगे। तो पाँच मिनट के लिए इसको मसल मसलिएगा अच्छे से। तो ये देखिए आटा पूरा चिकना हो चुका है, आप देख सकते हैं, और पॉलीथीन में बिल्कुल भी नहीं चिपका है, क्योंकि ये आटा जो है ये डो फॉर्म में आ चुका है। अब हाथों में थोड़ा सा हम लगाएंगे तेल। लगाने के बाद में इसको थोड़ा सा हम इस तरीके से थाली में रख करके और मसल लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा आटा बिल्कुल तैयार हो चुका है पापड़ बनाने के लिए, और इसको हमें बहुत ज़्यादा टाइट नहीं रखना है। अब हमें क्या करना है, हाथों में लगा लेना है थोड़ा सा ऑयल, ताकि हमारे हाथों में आटा चिपके नहीं, और इसके हम छोटे-छोटे बॉल बना लेंगे। आप चाहें तो इसका बड़ा पापड़ बनाइए, खिचिया पापड़ बड़ा बना लें, या आप खिचिया पापड़ छोटा बना लें, जैसा भी आपको पसंद हो। तो इस तरीके से इसके बॉल बनाते जाइए। तो इसी तरीके से मैं पूरे बॉल बना लूँगी और फिर मैं आपको दिखाती हूँ इसके पापड़ बना करके। तो इसके लिए आप चाहें तो इन पापड़ों को बना करके पंखे में सुखा लें, या फिर धूप की अगर सुविधा है तो धूप में इसको सुखाइएगा। पंखे में सुखाएंगे तो दो से तीन दिन लग जाएंगे, और धूप में सुखाएंगे तो आपके सुबह से लेकर शाम तक पापड़ सूख गया, एक दिन और धूप दिखाना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे धूप में आ गई हूँ। धूप में मैंने एक पॉलीथिन डाली है और इसमें मैंने एक बॉल रख दिया है पापड़ का, और इसको मैंने इसके ऊपर रख दिया एक पॉलीथिन, यानी कि एक पन्नी, और इसको मैंने प्लेट से दबा दिया है। तो ये हमारा पापड़ बन करके तैयार हो गया है। दूसरा तरीका क्या है कि मैंने पन्नी पर, यानी एक पॉलीथिन ले ली, जो हमारी साड़ी वगैरह एक पॉलीथिन होती है थोड़ी टाइट सी, तो पॉलीथिन ले लिया है, उसी में मैंने रख दिया है एक चावल के आटे का बॉल, और ऊपर से एक और पॉलीथिन रख दी है और प्लेट से दबा दिया है। अगर सेप थोड़ा गड़बड़ा रहा है तो आप इस तरीके से इसको सही भी कर सकते हो।
और वापस से आप इसे पॉलीथिन में डाल दीजिए। कहने का मतलब है आप डायरेक्ट पॉलीथिन में भी सुखा बना सकते हैं और या फिर अलग से बना सकते हैं। तो ये देखिए हमारे पापड़ बन चुके हैं और यहाँ पे और भी पापड़ सूख रहे हैं जो कि मैंने वीडियो अपलोड कर दी है, आप लोग देखिएगा Namrata bhadauria vlogs चैनल पर। तो यहाँ पर ये जो हमारे पापड़ हैं ये बिल्कुल सूख चुके हैं और आपको मैंने जो क्लिप दिखाई थी पापड़ की, उस वो करीबन दो घंटे हो चुके थे बने हुए, इसलिए वो एक साइड से जल्दी सूखने लगे थे क्योंकि धूप में बहुत जल्दी सूखते हैं। तो ये देखिए ये पापड़ आपके खिचिया पापड़ बन करके तैयार हो गए। काफ़ी महीन पापड़ मैंने बनाया था। तो ये देखिए इसको हम सेक रहे हैं तो कितना बड़ा पापड़ हो रहा है, आप खुद देखिए अपनी आंखों से, है ना, कितना बड़ा पापड़ हो रहा है। सिर्फ और सिर्फ क्यों? क्योंकि इसमें हमने मीठा सोडा का इस्तेमाल किया था, ठीक है। तो ये आपको जब सेकना है तो तेज़ आंच पे सेकिएगा, यानी कि जो तेल को गरम आप तेज़ गरम करेंगे तभी आप सेकेंगे तो ये अच्छे से सेकेगा और तेल भी कम पिएगा ये पापड़। तो ये देखिए मैं दूसरा एक और सेक कर दिखा दे रही हूँ, आप देखिए कितना साइज बड़ा हो गया पापड़ का, है ना। तो इस तरीके से आप इन खिचिया पापड़ को बनाइए चावल के आटे का और बना करके इसको स्टोर करिए। आप साल भर इसको आराम से रख करके खा सकते हैं और बीच में कभी एक दो दिन कभी धूप भी दिखा देना, जिससे कि पापड़ में कोई स्मेल वगैरह नहीं आएगी। तो इस तरीके से इन पापड़ों को बनाइए और सेकिए, इसको खाइए चाय के साथ या खाने के साथ में एंजॉय करिए। तो यहाँ पे आपको मैंने दिखा दिया है कितना छोटा पापड़ था और पतला पतला पापड़ बना है। आप चाहें तो थोड़ा मोटा पापड़ भी बना सकते हो। अब मैं एक पापड़ आपको तोड़ करके दिखाती हूँ। आप सुन सकते हैं इस आवाज़ को, पापड़ कितने कुरकुरे हैं। तो चलिए इसको बनाइए, खाइए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। ये पतला सा खिचिया पापड़ जो कि खाने में बिल्कुल जैसे ही आप मुंह में डालोगे किसी के दांत भी नहीं होंगे ना, बुजुर्ग आदमी भी इसको खा सकते हैं। जो हमारे बड़े बुजुर्ग होते हैं वो लोग भी बड़े मन से खाएंगे, बड़े चाव से खाएंगे। इसको बनाइए, खाइए। रेसिपी पसंद आई वीडियो को लाइक करें, दोस्तों से शेयर करें। मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ।